नमस्कार मैं अमित भोबिया दोस्तो करोना काल के बीच आपके लिए एक अच्छा सा डाइट प्लैन लेकर आया हूं अच्छा है या बूरा है यह तो आप बताएंगे लेकिन अगर करोना है करोना नहीं है करोना ठीक हो चुका है तो भी आप इस डाइट प्लैन को फोलो कर सक और इसको बनाने का मेन कारण ये था कि लोग कोई लसुन खा रहा है तो वो एकदम लसुन की सबजी दिन में तीन बार खा रहा है कोई हल्दी खा रहा है तो वो दूद में हल्दी हल्दी डाल की पी रहा है कोई जो है अंडे के पीछे पढ़ गया तो वो अंडे के पीछे तो डाइट प्लैन के अंदर मैंने अपने उठने का टाइम साथ बजे का रखा है अगर आप लोग दस बजे उठते हैं दो पहरे में ग्यारा बजे उठते हैं तो भी आप उस डाइट प्लैन को फोलो कर सकते हैं प्रमल सी बात मैं यह नहीं कहूंगा कि सुबह पांच बजे उठीए फिर योगासन कीजिए फिर भोजन कीजिए वो सब बाते कहने की नहीं है क्योंकि अगर आप रात को लेट नाइट तक कोई काम करते हैं तो आपको सुबह लेट यूठना चाहिए क्योंकि आठ घंटे की नीन तो कम से कम पूरी करनी चाहिए ना रात को आप तीन बजे तक गल्फरंड से चैट कर रहे हैं उसके बाद सो रहे हैं तो आप यह नहीं है कि सुबह आपको छे बजे उठना है आप आरांग से उठीए ठीक है आपने जो काम करना था वो काम जुरूरी था वो भी करना चाहिए खेर अब हम डाइट प्लैन की बात करते हैं साथ बजे का मैंने डाइट प्लैन मनाया टाइम अपने हिसाब से अरजस्ट कर लेना मैं साथ बजे उठता हूँ उसके हिसाब से डाइट प्लैन यह है कि सुबह उठते ही आप लोगों के पास दो अप्शन है या तो आप निम्बू और गरम पानी और शहद यह मिला कर और एक गिलास पी लिजिए एक चमच शहद हो गया एक निम्बू हो गया और एक गिलास में गरम पानी में यह तीनों चीज मिलाई और पी लिया एक option यह है कि जो पेठा आता है एक तो सब्जी वाला पेठा होता है एक पेठा होता है जिससे गवार पेठा बनता है जिससे आगरा का पेठा का जाता है मिठाई बनती है पेठे वाली तो वो वाला जो पेठा होता है उसका काफी बड़ा चार-पंच किलो का पेटा आजाता है अगर वो बजार में आपको मिल सके तो वो ले आए उसको फ्रीज में रख लें वो खराब नहीं होता है और उसका एक पीस काटा उसको मिक्सी में थोड़ा ग्राइंड किया सुर्य नमश्कार का मतलब है कि इसके दस पोजिशन होती है उनके हिसाब से आप अलग प्रका के दंड उसमें लगाए जाते हैं उसके हिसाब से किजिए वो बाबारामदेव का देखके वीडियो वहां से समझ लेना योग कीजिए में मतलब ये है और ऐसी योग कीजिए जो आपके लंग्स को फिफणों को थोड़ा फाइदा दे सके उसके बाद आपको क्या करना है नो बजे सैंडवेच परांठा दही ये सब नहीं लेना दही लेना है पर कैसे लेना है वो बताऊंगा क्योंकि लोग आलू परांठा और दही एकदम दबा के खा लेते हैं ऐसा नहीं करना आपको सूखी रोटी लेनी है घी कम घी जितना कम हो सके उतना लीजिए कम रोटी लेने हैं सबजी लेनी है और उसके साथ में दही की प्लेट लेनी है और उसी के साथ में अगर अंडे खाना चाहते हैं तो आप अंडे खा सकते हैं थोड़ा हलका सा breakfast कर लेजिए उसके बाद आप 11 बजे फल फ्रूट खाना शुरू कीजिए 11 बजे आपको क्या करना है? विटामिन सी वाले फल फ्रूट खाने हैं जैसे आप पपीता ले सकते हैं, आप संत्रा ले सकते हैं, आप जो है अनानास ले सकते हैं ज्यादा affordable वाले आदमी हैं वो कहते हैं एकदम luxury किसम वाले तो आप ठीक कीवी भी भी ले सकते हैं लेकिन आपको जिसके पास ये सब नहीं है, फ्रूट नहीं है, वो सलाद ले लीजिए, नीमूनी चोड़ लीजिए उसके उपर, और वो खा लीजिए, थोड़ा हलका सा कि आपका पेट कुछ-कुछ भरा हो, उसके बाद डेड़ बजे के करीब आपको क्या करना है, तीन चप यसी वाले की बटर मिल्क वो भी ले सकते हैं, इसके बाद आपको क्या करना है, शाम के वक्त में, चार बजे के करीब, चने, भुने हुए हूँ, भिगोए हूँ, बिदाम जो है, वो भिगोए हूँ, मूंग, स्प्राउट, उनके स्प्राउट वगरा बनाके जैसे उगे ह हूँ, तो ये सब चीजें ले सकते हैं, मुंगफली के दाने ले सकते हैं, इसके बाद शाम को, शाम के वक्त में आपको जब हम पांच-छे वज़ आते हैं, उस वक्त हम चाय लेते हैं, चाय विस्क्रिट लेते हैं, तो उस वक्त आपको क्या करना है, दूद वाली चाय ले लीजिए यानि जहां पर दूट डालते हैं वहां पर नेबूरी चोड़ना है बस उसमें लैमन्टी उसको अंग्रेजी में कह देते हैं वो ले सकते हैं और हलका फुलका बिस्क्रिट गएर उसके साथ खा सकते हैं उसके बाद आठ बजे आपको डीनर करना है डीनर के अंदर क थोड़ी खिचडी ऐसी चीज़े लीजिए दाल बनी है तो दाल पी लीजिए और इसके बाद दो घंटे के अंदर अंदर दो घंटे के बाद लगवाग एक घंटा तो कम से कम गैप देना है उसके बाद अब गर आपको नो बजे नीद आ रहे है तो ठीक है आप दूद पी लीजिए और सोजाइए दस बजे आ रहे है तो दूद पीके सोजाइए यानि कि दो घंटे कम से कम गैप देकर उसके बाद दूद पीना है और आपको सोजाना है तो ये पूरा का पूरा आपका डाइट प्लैन है मुझे लगता है कि ये डाइट प्लैन हर कोई विक्ति अच्छा बन जाएगा उससे क्या है में मालूम पढ़ जाएगा कि ठीक है है मारी वीडियो का रिस्पोंस ठीक आ रहा है तो इससे आपकी वीडियो इन लोगों तक पहुंचाने है तो ये प्लैन मुझे लगता है कि अच्छा आपको समझा गया होगा और वैक्सिन लगवा लीजिए और ये गोभर से नहाना गौ मित्र पिना ये नीपू चुसना सारा दिन लसुन खाना यह सब कम कर दीजिए और हां लसुन हल्दी इनकी मात्रा नहा सारा जितना बहुजन बनतेशिसमे पहले से थोड़े इंक्रीज कर दीजिए कि वो आपकी बोड़ी को गर्मी ज्यादा नुक्सान भी ना पहुंचा है इस गर्मी में लेकिन आपकी सेहत को भी अच्छा रखें क्योंकि लसुन और हल्दी दोनों फाइदे मंद होते हैं खर ठंडा भी कम लेना आपको और बाकी जो भी सवाल हो कोमेंट बोक्स में पूछ लेना मैंने वैक्षिन लगवाली वैक्षिन आप भी लगवाली जी देखते रहिए ABC इंडिया और ABC फिटनेस सीरीज